मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं JP POWER SHARE के बारे। इसका पूरा नाम है JAIPRAKASH POWER VENTURES LTD। बावन वीक की हाई की बात करें तो छः रुपये पचासी पैसा का इसने हाई बनाया है। बावन वीक की लो की बात करें तो दो रुपये चालीस पैसा का इसने लो बनाया है। एक मंथ रिटर्न की बात करें तो fifteen point seven nine percent का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है। One month one year return की बात करें तो sixty nine point two three percent का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है। हम लोग थ्री आवर के चार्ट से लेकर मंथली चार्ट तक एनालाइज करके जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। ठीक है फ्रेंड, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस शेयर पे अगर कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगा तो मैं वीडियो के एंड में उसका स्क्रीनशॉट दे दूंगा। और अगर आप लोग बिगनर हो या ट्रेडिंग करने में प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मेरे ग्रुप में ऐड हो सकते हो, मैं आपको पूरा गाइड करूंगा। और पर डे इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आपको एक हज़ार से पाँच हज़ार तक का प्रॉफिट दिलवाऊंगा। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें इसमें जो मेरा फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पाँच रुपये पैंसठ पैसे का। इसका सेकंड टारगेट होगा पाँच रुपये पचासी पैसे का। इसका थर्ड टारगेट होगा छः रुपये पाँच पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा पाँच रुपये पैंतीस पैसा का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा पाँच रुपये दस पैसा का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा चार रुपये पचासी पैसा का। अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पाँच रुपये पचहत्तर पैसा का। इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा छः रुपये तीस पैसा का। और इसका थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा छः रुपये नब्बे पैसा का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा पाँच रुपये पाँच पैसा का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा चार रुपये पचपन पैसा का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा चार रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा छः रुपये छः रुपये पचास पैसे का। इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सात रुपये पचपन पैसे का। और इसका थर्ड जो टारगेट होगा इसका थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा दस रुपये चालीस पैसा का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चार रुपये नब्बे पैसा का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा चार रुपये का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा दो रुपये साठ पैसे का, दो रुपये साठ पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे।
मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा छः रुपये पचास पैसे का। इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सात रुपये पचपन पैसे का और इसका थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा दस रुपये चालीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा चार रुपये पचासी पैसा का। इसका सेकेंड स्टॉप लॉस हो जाएगा तीन रुपये नब्बे पैसा का और इसका थर्ड स्टॉप लॉस हो जाएगा दो रुपये साठ पैसा का। ठीक है फ्रेंड, तो आशा करता हूँ फ्रेंड वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।